नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आप भी बालों से जुड़ी विभिन्न समस्याएं, चाहे बालों का झड़ना हो, सफ़ेद होना हो, बालों में जनरलाइज हेयर थिनिंग की परेशानी हो, बालों में बहुत ज़्यादा आपको रूखापन, डैंड्रफ, इन सब चीज़ों की परेशानी लग रही है, तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि आज मैं बताऊंगी इन सभी बाल संबंधित परेशानियों के मुख्य कारणों के बारे में और एक ऐसा नेचुरल सोल्यूशन जो आपकी इन तमाम परेशानियों को बहुत हद तक ख़त्म करने में आपको बहुत ज़्यादा मददगार होगा। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे hair fall के जो मुख्य कारण हैं उनके बारे में। आपने बहुत बार मेरे वीडियो में सुना होगा, लेकिन आज मैं बहुत जो इम्पॉर्टेंट हैं उन पे आपको ज़रूर बताना चाहूँगी। जो एक सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वो है हमारे जेनेटिकल, अ, कंडीशंस। अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री रही है बालों के झड़ने की, तो आपको बाल झड़ने की समस्या बहुत जल्दी एज में भी देखने को मिल सकती है और आपकी मिडिल एज या थोड़े से लेट स्टेज में ही देखने को मिल सकती है। लेकिन आजकल जेनेटिकल के वजह के साथ साथ जो इन्वायरमेंटल फैक्टर है उसके वजह से यंग एज में ही लोगों के बालों के झड़ने की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ती सी नज़र आने लगी है। इसके अलावा आप में अगर कुछ ऐसी डिजीज़ चल रही है, लाइक जैसे थायराइड है या पीसीओडी है, या फिर आप किसी हार्मोनल इम्बैलेंसिंग के, अ, से सफ़रर हैं, तो भी आप बहुत प्रोन होते हैं बालों के, अ, झड़ने की समस्या के लिए। इसके अलावा अगर आपकी नींद अच्छी नहीं होती, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल कंडीशन में रहते हैं, आप किसी स्किन रिलेटेड इन्फेक्शन से, जैसे आपको सेबोरिक डर्मेटाइटिस है, ये हो गया, इसकी वजह से ही बालों की झड़ने की समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकती है। पोल्यूशन एक्सपोजर आपका बहुत ज़्यादा होता है। ये सारे जो कारण हैं आपको एक बहुत ही मेजर रोल प्ले के, प्ले करते हैं आपके बालों के झड़ने के लिए। इसके अलावा भी दोस्तों कुछ ऐसे मुख्य कारण हैं जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके बालों के झड़ने में, जैसे कि पानी का हार्ड होना। आपने देखा होगा कि आपके बाल बहुत अच्छे होते थे, लेकिन आपने जब कोई एक शहर बदला या आप किसी दूसरे सिटी में शिफ्ट हुए, उसके बाद से आपके बालों के झड़ने की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई, बहुत तेज़ी से आपके बाल झड़ने लगे। उसके पीछे का जो कारण है वो है हार्ड वाटर। ये हार्ड वाटर आपके बालों को बहुत ज़्यादा, आपकी उसकी रूट्स को कमज़ोर कर देते हैं और, अ, सडन वाटर चेंज या एनवायरनमेंट चेंज होने की वजह से आपको बहुत ज़्यादा ड्रेस्टिक hair fall देखने को मिलने लग जाता है। इसके अलावा जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, अ, जिसे हम बोलते हैं मैल न्यूट्रिशन के वजह से भी आप में बालों के झड़ने की समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं इसके सोल्यूशन के बारे में। दोस्तों, सोल्यूशन के लिए अगर मैं बात करूँ तो मार्केट में आपको बहुत सारे ऐसे शैम्पू, कंडीशनर, ऑयल, सीरम्स मिल जाएंगे जो आपको एक्सटर्नली लगाने के लिए दिए जाएंगे, लेकिन आपकी कारण, आपका जो कॉज है, अगर वो अंदर से अरेंज प्रॉपर नहीं होगा, अंदर से अगर उसमें परेशानी होगी, तो आप कितने भी बाहर से चीज़ें प्रयोग कर लें उसमें आपको इतने एफिशिएंट रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे। दोस्तों जब हम कोई चीज़ इंटरनली लेते हैं तो इंटरनली वो हमारे शरीर में अंदर से जाती है और अंदर से जाने के बाद से जो भी कारण मैंने आपको बताए हैं उन कारणों को जब हम ठीक कर लेते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारे hair fall में हमें बहुत ज़्यादा रिलीफ मिल जाता है और हमारे बाल झड़ना पहले से कम हो जाते हैं। अब हमें अंदर से क्या ऐसी चीज़ों का प्रयोग करना है जो आपके बालों के झड़ने की समस्या को कम कर सके। दोस्तों इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगी कपिवा का hair care juice. देखिए ये एक ऐसा जूस है दोस्तों जो एक, एक आपके बालों के संबंधित हर परेशानी को, चाहे बालों का झड़ना हो, सफ़ेद हो रहा हो यानी कि premature greying tendency हो, एंड्रोजेनिक एलोपेशिया हो, साथ में आपको स्ट्रेस और या फिर लाइफस्टाइल की वजह से hair fall हो रहा हो, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी की वजह से हो रहा हो, नींद ना प्रॉपर आने की वजह से हो रहा हो, इन सारी चीज़ों में ये आपको आप, आपके बालों के झड़ने की समस्या से बहुत ही हद तक बेटर करने में मदद करेगा। दोस्तों इसके अंदर ऐसे चार ingredient पड़े हैं जो आपकी हर समस्याओं को, बालों संबंधित हर समस्याओं को ठीक करने में हेल्पफुल हैं। इसमें दोस्तों Amla, Bhringraj, Ashwagandha and Noni, ये चार ऐसे मुख्य ingredient यूज़ किए गए हैं जो बालों में, आपके बालों को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में, आपके बालों को एक स्ट्रेंथिंग, फॉलिकल्स को स्ट्रेंथ, फॉलिकल्स मान लें आप जो उसकी रूट होती है उसको स्ट्रेंथिंग प्रोवाइड करने में मददगार है। अब हम इंडिविजुअली एक एक के बारे में जान लेते हैं कि एक एक जो ingredient है वो स्पेसिफिकली आपके बालों पर क्या वर्क करता है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे Amla के बारे में। दोस्तों जो Amla होता है वो हमारे बालों में, आपने सुना होगा प्राचीन काल से Amla का प्रयोग किया जा रहा है बालों से संबंधित परेशानियों के लिए। ये हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करता है, बालों में डेंसिटी प्रोवाइड करता है, बालों को घना करता है और आपके बालों में प्रीमेच्योर जो ग्रेइंग यानी कि जो समय से पहले आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, इस टेंडेंसी को भी ख़त्म करता है। इसके बाद Ashwagandha जो है दोस्तों, Ashwagandha आप जानते हैं स्ट्रेस के ऊपर बहुत ही अच्छा काम करता है। तो अगर आपको बहुत प्रोलॉन्ग स्ट्रेस कंडीशन में रह रहे हैं, उसके बाद आपने देखा कि आप में बहुत ज़्यादा बाल झड़ने शुरू हो गए हैं, आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ और टूटने लग गए हैं, Ashwagandha उनको रिकवर करके आपके बालों को बहुत अच्छा करने में, स्ट्रेस रिलीज करने में, आपके स्ट्रेस को काम करने में बहुत मदद करेगा और जिसके फलस्वरूप आपके बाल झड़ने की समस्या खत्म हो जाएगी। थर्ड दोस्तों है Bhringraj. दोस्तों जो Bhringraj है वो हमारे जो स्कैल्प है उसमें आपका सर्कुलेशन अच्छा करता है, ब्लड अच्छे से फ्लो होता है तो हमारी रूट, हमारे फॉलिकल्स अच्छे होते हैं, हमारे बालों में डैंड्रफ की समस्या नहीं देखने को मिलती है और Bhringraj इन सारी चीज़ों को आपके शरीर, आपके बालों से हटाने में एक बहुत ही ज़्यादा मददगार होता है। फोर्थ पॉइंट जो है या फोर्थ ingredient जो है वो है Noni. Noni दोस्तों क्या करता है, आपके जो रूट्स हैं या जो आपके फॉलिकल हैं उसमें ऑक्सीजनेटेड यानी कि जो प्योर ब्लड होता है उसकी सप्लाई को बढ़ाता है और इसके फलस्वरूप आपके जो रूट्स हैं, आपके जो फॉलिकल्स हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, उनकी जो क्वालिटी है बहुत अच्छी होती है, जिससे आपके बाल बहुत ज़्यादा मजबूत और हेल्दी होते हैं। चार ये ऐसे ingredient हैं जो आपके बालों संबंधित हर परेशानी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे।
दोस्तों, इसके अंदर जो आंवला है या Noni है, ये बेस्ट क्वालिटी के आंवला Noni लिए गए हैं और इनको कोल्ड प्रेस करके बनाया गया है। इसके अलावा जो इनको एक्सट्रैक्शन किया गया है वो chemical free water based method से किया गया है, तो उसमें कोई भी केमिकल का प्रयोग नहीं किया गया है। इसके अलावा इसमें कोई भी फ्लेवर, कोई भी कलर, कोई भी आर्टिफिशियल कलर, किसी चीज़ का प्रयोग नहीं किया गया है। ये जी एम पी सर्टिफाइड है, तो ये पूरी तरह से you know safe product है जो आपको कोई भी प्रॉब्लम, कुछ भी नुकसान नहीं होने देगा और आपके बालों से आ, की जितनी परेशानी है उनको ठीक करने में मदद करेगा। दोस्तों बात करते हैं आप इसको आ, आपको लेना कैसे है। तो सबसे पहले दोस्तों इसकी आप बॉटल लें और इसको अच्छे से शेक करें, क्योंकि आप जानते हैं कि जो चीज़ें एकदम ओरिजिनल एक्सट्रैक्ट फॉर्म में होती है वो नीचे जाके सेडिमेंट हो जाती है, ये उसकी प्योरिटी की एक तरह से देखा जाए तो निशानी होती है। तो इस बॉटल में भी आप जब देखेंगे तो आपको बेस में इसके सेडिमेंट्स देखने को मिलेंगे। तो जब भी आप इसको लेने जा रहे हैं पहले इसको अच्छे से शेक करें और देन इसका प्रयोग करें। इसकी आपको पंद्रह एम एल, इसमें थर्टी एम एल की एक छोटा सा ढक्कन दिया गया, उसमें आपको पंद्रह एम एल लेना है और एक गिलास पानी में आप उसको डाल के सुबह शाम आपको लेना है खाना खाने के लगभग आधे घंटे बाद। और पंद्रह दिन के बाद आप तीस एम एल एक गिलास पानी में डाल के सुबह शाम लेंगे खाना खाने के लगभग तीस मिनट बाद। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने के लिए दोस्तों इसको कम से कम छः से आठ हफ्ते ज़रूर प्रयोग करें और आपको डेफिनेटली इसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसको कहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो दोस्तों? आप इसको कपिवा की वेबसाइट से परचेज़ कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जा रही है। आप एक बार ज़रूर चेक करें, स्पेशली वो लोग ज़रूर शुरू चेक करें जो लोग अभी अभी जिनका hair fall शुरू हुआ है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.